नीरज, चंदन, सोनू, पंकज और धीरज, इन साथियों का कहना यह है कि भैया मुझे ग्रह समझा दीजिए कि ग्रह किसको कहते हैं, grah kya hai. तो भाई साहब आज के इस video में यही क्लियर होने वाला है। तो गाइज यहाँ पर आप आसानी से देख पा रहे हैं ग्रह, ओके, और ग्रह को इंग्लिश में प्लेनेट कहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने इतना आसानी से लिख रखा है कि आप समझ सकते हैं। क्या लिखा हुआ है कि तारों के चारों तरफ चक्कर लगाने वाले खगोलीय पिंड ग्रह कहलाते हैं। तो यहाँ पर आप गौर कीजिएगा, तारों के चारों तरफ, भाई साहब तारा आप जानते हैं? नहीं जानते हैं ना? तो आपके सामने सूर्य दिख रहा है, जी हाँ, सूर्य हमारा एक तारा है, ठीक है, सूर्य हमारा एक तारा है। उसी प्रकार हमारे आकाश में ना बहुत सारे तारे हैं, इसीलिए मैंने तारों लिख दिया है, ठीक है। तो तारों के चारों तरफ चक्कर लगाने वाले खगोलीय पिंड, खगोलीय पिंड कहने का मतलब ये कि आकाश वाले वस्तुएं, ठीक है, तो वही आपको ग्रह कहलाते हैं, ठीक है। यानी इजी वे में आप ऐसे समझ सकते हैं कि सूर्य के चारों तरफ चक्कर लगाने वाले आकाशीय पिंड यानी खगोलीय पिंड क्या कहलाएंगे, ग्रह कहलाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने लिख रखा है ग्रह कहलाते हैं, तो ये चीज़ आप ख्याल रखिएगा, ठीक है। तो यहाँ पर ग्रह के बारे में समझ में आया कि नहीं आया? तो भाई साहब अब आपसे ये पूछा जा सकता है कि हमारे ग्रह कितने हैं। तो आपको यहाँ पर ख्याल रखना है कि हमारे जो ग्रह है ना वो आठ हैं। कितने हैं? आठ हैं। तो गाइस यहाँ पर आप ध्यान दीजिएगा, दूरी के अनुसार मैंने लिख रखा है आठ ग्रह हैं। तो पहला जो ग्रह आ जाता है दूरी के अनुसार, मतलब सबसे भीरू है हमारा बुध, और इसके बाद आ जाता है शुक्र, पृथ्वी, मंगल, बृहस्पति, शनि, यूरेनस और नेपच्यून। ये सब हमारे ग्रह हैं, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने आठ ग्रह लिख दिया है, तो आप यहाँ पर समझ सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जरा सा ख्याल रखिएगा, थोड़ा सा नीचे आने के बाद आपको आसानी से दिख रहा होगा बुध, शुक्र, पृथ्वी और मंगल आंतरिक ग्रह हैं। भाई साहब यहाँ पर आप देख पा रहे हैं बुध, शुक्र, पृथ्वी और मंगल, ये यहाँ पर जितने भी ग्रह आपको दिख रहे हैं इसको हम आंतरिक ग्रह कहते हैं। आंतरिक ग्रह क्यों कह रहे हैं? क्योंकि ये सूर्य के नज़दीक हैं, ठीक है, समझें। और इसके बाद है यहाँ पर बृहस्पति, और इसके बाद शनि, और इसके बाद यूरेनस, और इसके बाद है गाइज नेपच्यून।
ये बाह्य ग्रह हैं। बाह्य ग्रह हम इसलिए कह रहे हैं क्योंकि ये सूर्य से ढेरे दूर पर हैं, ठीक है, ज़्यादा नज़दीक नहीं है, ज़्यादा दूर हैं, ठीक है। जो सूर्य के नज़दीक हैं उन्हें हम आंतरिक ग्रह कहते हैं। तो यहाँ पर सूर्य के नज़दीक ये सब हैं, इसलिए इसे आंतरिक ग्रह कहेंगे। और सूर्य से ज़्यादा दूर पर हैं तो ये देख देख सकते हैं, ये हमारा बाह्य ग्रह हो गया, ठीक है। तो उम्मीद है कि ग्रह से रिलेटेड आपको जो भी मैं आपको बताया हूँ वो आपको क्लियर रहा होगा। तो अगर आपको मैं जो भी बताया हूँ अगर आपको क्लियर हो गया होगा तो मिलते हैं अगली video में, और ऐसे ही अमेजिंग video के लिए आप हमसे जुड़ सकते हैं, ठीक है। तो bye bye, take care, best of luck, बने रहिए और जुड़े रहिए।